Affle India के स्टॉक में आज हमको गिरावट देखने को मिली, क्योंकि ऑब्वियसली मार्केट में गिरावट थी तो हमको यहाँ पर स्टॉक में भी गिरावट देखने को मिली। लेकिन आज के वीडियो में दोस्तों कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको जानना ज़रूरी है Affle India के रिगार्डिंग, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पर दोस्तों काफ़ी अच्छी अपडेट्स हैं और उस अपडेट्स का लिंक क्या है वो मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में, तो वीडियो के साथ बने रहिए। सबसे पहले दोस्तों, जब पिछले वीडियो में मैंने आपसे बात की थी, आपको ध्यान हो तो मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर जो इन्वेस्टर्स हैं वो मीटिंग कर रहे हैं Affle India के जो मैनेजमेंट है उनके साथ, तो उसमें एक स्पार्क कैपिटल भी था जिसकी मीटिंग थी सिक्स्थ ऑफ सितंबर को, ठीक है। और इसका जो आउटकम आया था, स्पार्क कैपिटल ने दोस्तों यहाँ पर एक रिपोर्ट, आ, निकाली थी, उसमें Affle India को कवर किया था और यहाँ पर इनिशिएट किया था बाय का कॉल और करीब वहाँ पर 6200 के टारगेट हमको दिए थे। और जैसा मैंने आपको बताया दोस्तों, यहाँ पर जब भी कभी इन्वेस्टर्स की मीट होती है मैनेजमेंट के साथ तो वो पूरा मतलब इन डेप्थ यहाँ पर कंपनी को रेट करते हैं, क्या उनके फ्यूचर रिस्क हैं, क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं, क्या थ्रेट्स हैं, यहाँ पर क्या स्ट्रेंथ है, सारी चीज़ों को दोस्तों वो खंगालते हैं मैनेजमेंट के साथ, पूरा यहाँ पर इन डेप्थ वो डिस्कशन चलता है। तो उसके बाद ये डिसीजन लेते हैं इनिशिएट करने का या फिर कवर करने का उसको। तो ये रिपोर्ट मैंने आपके साथ पिछले वीडियो में शेयर की थी, जिसने भी ये नहीं देखा है वो वीडियो जाके ज़रूर देखिएगा। इस रिपोर्ट में कुछ ऐसी चीज़ें आपको यहाँ पर बताई गई हैं जो मैंने आपके साथ यहाँ पर शेयर की थी, काफ़ी इंपॉर्टेंट है अगर आप Affle India में इन्वेस्टेड हैं या फिर इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आई बटन में मैं लिंक दे दूंगा, उसको जाके आप ज़रूर देखिएगा। और ये जितनी भी इन्वेस्टर्स मीट हैं इनका कुछ ना कुछ आउटकम निकलता है और पॉजिटिव आउटकम निकलता हुआ देखने को मिल रहा है Affle India के स्टॉक में। लगातार हमको देखिए निचले स्तरों से रिकवरी इसमें देखने को मिल रही है। चलिए, ये तो हो गया एक इन्वेस्टर। अब बात करें दूसरे इन्वेस्टर की, जहां पर 11 अगस्त के आसपास की ये मीटिंग थी, जहां पर प्रभुदास लीलाधर, यहाँ पर जो ब्रोकरेज फर्म है, 11 अगस्त के पास यहाँ पर, अ, एनालिस्ट की कॉल थी इनके साथ, मैनेजमेंट के साथ, तो उसका दोस्तों आउटकम आज हमको आता हुआ देखने को मिल रहा है। तो जी हाँ दोस्तों, Prabhudas Lilladher research report on Affle, और यहाँ पर इसको क्या टारगेट दिए हैं दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा। टारगेट दिए हैं 7000 के। जी हाँ दोस्तों, 7000 के टारगेट दिए हैं। और यहाँ पर क्या रैशनल दिया है, it is a play on rising digital adoption with mobile being the preferred channel. It operates in emerging markets that even that have high growth in the digital advertising. 30% CAGR by FY21 to FY25 are underpenetrated at 30% digital ad spend versus 50% globally. आप देखिए दोस्तों, ग्लोबली जो एड स्पेंड होता है वो कितना ज़्यादा है। अगर हम अंडर इंडिया की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों अभी भी अंडर पेनिट्रेशन है, या फिर आप बात कर लें इमर्जिंग मार्केट्स में तो Affle India, जैसे कि आपको पता है दोस्तों, इमर्जिंग मार्केट्स में ज़्यादा यहाँ पर पेनिट्रेट कर रहा है। तो लगातार Affle India यहाँ से आपको अच्छी खासी CAGR ग्रोथ दिखा सकता है, क्योंकि ये जो इंडस्ट्री है, जो सेक्टर है, ये जो डिजिटल मार्केट है, ये हमको दोस्तों काफ़ी ज़्यादा बढ़ता हुआ देखने को मिलने वाला है। तो इसी की वजह से आप देखेंगे यहाँ पर हमको अच्छे खासे टारगेट दिए गए हैं। और पिछला वीडियो जरूर जाके देखा, उसमें भी आपको दोस्तों टारगेट दिए हैं विद रैशनल, और वहाँ पर अलग रैशनल है, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रैशनल है जहाँ पर रिस्क की बात की गई है और वो रिस्क कैसे कम होगा, मिटिगेट होगा, वहाँ पर वो बात की गई है, तो वो भी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए ये हो गया एक अपडेट। अब यहाँ पर दोस्तों आपको मैं बताना चाहूँगा, एप्पल ने हाल ही में एक पेटेंट यहाँ पर रिसीव हुआ है उनको, यूएस पेटेंट यहाँ पर रिसीव हो चुका है उनको। बेसिकली इनका जो ग्लोबल टेक आईपी portfolio है उसको यहाँ पर ये स्ट्रेंथन करता हुआ नजर आएगा, और इसको भी मैं पिछले वीडियो में कवर कर चुका हूँ। और एक और यहाँ पर एनालिस्ट हैं या फिर आप कह सकते हैं रिसर्च फर्म है, उसने भी affle india के टारगेट यहाँ पर 6200 के दिए हैं, अब अराउंड 33% के यहाँ पर अपसाइड बताए हैं। अब यहाँ पर देखिए एफएल का दोस्तों आपको पता है स्प्लिट आने वाला है, आई थिंक सेवन्थ अक्टूबर को यहाँ पर स्प्लिट हो जाएगा, तो आप इसको परसेंटेज टर्म्स में लीजिएगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि यहाँ पर 6200 बोल दिया तो यहाँ पर इतना ही टारगेट कैसे मिलेगा जब स्प्लिट हो जाएगा, नहीं, आप इसको परसेंटेज टर्म में लिए तो परसेंटेज टर्म में अगर बात करें तो यहाँ पर करीब करीब आपको अभी भी 25% के टारगेट आते हुए देखने को मिल सकते हैं। तो परसेंटेज टर्म में लीजिए, इन्होंने यहाँ पर इसको, अ, यहाँ, यहाँ पर प्राइस दे दिया है तो उसको उससे कंफ्यूज मत होइएगा, यहाँ पर परसेंटेज टर्म्स में इसको आप, अ, कंसिडर कीजिएगा। इन्होंने क्या यहाँ पर रैशनल दिया है, ecosystem level partnership fortify Affle defence against data privacy risk risk. तो ये चीज़ मैं आपके साथ पिछले कई टाइम से डिस्कस कर रहा हूँ, जो कि एक सबसे बड़ा रिस्क है affle india के बिजनेस पे। तो इसको ये कैसे मिटिगेट कर रहे हैं, आपको स्पार्क कैपिटल की जो रिपोर्ट मैंने शेयर की है पिछले वीडियो में उसमें पता चलेगा। Strong R and D focus continue with expansion of team and increase patent filings in F Y twenty one. तो यहाँ पर देखिए और भी इनके पेटेंट जो है पेंडिंग पड़े हैं, उनको भी अप्रूवल आपको आने वाले समय में मिलता हुआ देखने को मिल सकता है। और यहाँ पर टारगेट दिए हैं 6200 के। अब यहाँ पर हाल ही में दोस्तों आपको मैं बताना चाहूँगा, मिस्टर अनुज खन्ना सोहम के, अ, साथ यहाँ पर मीटिंग थी अनिल सिंघवी जी की, जी बिजनेस पे आप देख सकते हैं, ये जो है टीवी पे आया था ये, अ, ये जो कॉन्वर्सेशन, उसमें मिस्टर अनुज खन्ना जी ने बोला है अगले 3 से 4 साल तक मोबाइल फ़ोन पर ट्रांजैक्शंस में बेहतरीन बढ़ोतरी की उम्मीद, आगे इमर्जिंग बाजार में 25 टू 30% ग्रोथ का भरोसा उन्होंने जताया है। आप देख सकते हैं, ये आप इंटरव्यू जाके देखिए, आपको काफ़ी अच्छा दोस्तों यहाँ पर, अ, जो है एक इंसाइट मिलेगी। तो ये सारी चीज़ें हैं दोस्तों, इसीलिए आपको मैं निचले स्तरों से बता रहा हूँ कि affle india में आप बाय करके चलिए। मैंने यहाँ भी बोला था क्योंकि बिजनेस मॉडल काफ़ी अच्छा है और ज़्यादा समय तक एक शॉर्ट टर्म पेन दोस्तों अगर आप सह लेंगे ना किसी अच्छे फंडामेंटल्स कंपनी में जिसके बिजनेस अच्छा हो, सेक्टर अच्छा हो, मैनेजमेंट अच्छा हो, लगातार इनऑर्गेनिक ग्रोथ वहाँ पर कर रहे हो, एक्विजिशंस कर रहे हो, इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हो, तो वो एक शॉर्ट टर्म पेन अगर आप सह लेते हैं तो लॉन्ग टर्म गेन आपको वहाँ पर डेफिनेटली देखने को मिलता ही मिलता है। तो यहाँ से टारगेट बहुत ऊपर है, तो अभी भी आप बाय कर सकते हैं। अभी भी ऊपरी स्तरों से अगर आप देखें तो ये कितना करेक्टेड है अभी भी दिखाऊं आपको मैं, एक बार देखते हैं कितना करेक्शन पे अभी भी हमको ये देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर अगर देखें ऊपरी स्तरों से अभी भी हमको करीब करीब 16% के आसपास करेक्शन पे मिल रहा है, तो अभी भी आप बाय कर सकते हैं। लंबे समय का नजरिया रखिए, हो सकता है ये थोड़ा सा रेजिस्टेंस पे अपने ट्रेड कर रहा है। अभी आप देखेंगे तो ये रेजिस्टेंस है, इसका काफ़ी अच्छा सपोर्ट था, तो अब रेजिस्टेंस के जैसे काम कर रहा है। यहाँ पर रेजिस्टेंस था, अगेन रेजिस्टेंस है, थोड़ा सा नीचे आता है, लेकिन ये दोस्तों अगर डिप देता है यहाँ पर तो मेरे ख्याल से मौका होगा फिर से आपको यहाँ पर बाय करने का। अगर ये करीब 5000 तक वापस आ जाता है तो वहाँ पर आप बाय करके चल सकते हैं इसको लॉन्ग टर्म के लिए। कंपनी काफ़ी अच्छी है, जैसे कि मैंने आपको बताया बिजनेस मॉडल काफ़ी अच्छा है और ये जो digi-, digital advertisement, एडवर्टीजमेंट का सेक्टर है काफ़ी बढ़िया है। और एफएल का जो आगे के ग्रोथ प्लान है अगले दशक के, एफएल टू पॉइंट।
ओ स्ट्रेटेजी के तहत यहाँ पर ये मोबाइल फ़ोन्स को मतलब जो है 10 बिलियन मोबाइल फ़ोन को कनेक्ट करने वाले हैं। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों आपको ध्यान रखना ज़रूरी है, कैसे आगे कंपनी ग्रो करेगी, कैसे बिजनेस ग्रो करेगा, फ्यूचर के प्लान्स क्या हैं, ये सारी चीज़ें आपको जानना ज़रूरी है। बाकी आपको फंडामेंटल्स तो पता ही हैं, रोज़ रोज़ फंडामेंटल्स देखने का कोई मतलब है नहीं, फाइनेंशियल्स आपको पता ही हैं, सारे बेहतरीन हैं। तो आप यहाँ पर बाय करके चलिए, लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करिए, काफ़ी अच्छी कंपनी है। अगर करेक्शन आता है मार्केट की वजह से या फिर you know stock price में थोड़ा सा यहाँ पर हमको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलती है, रेजिस्टेंस लेता है, तो यहाँ पर बाय होगा। हर डिप पे इसको बाय करने का आप कोशिश कर सकते हैं, लेकिन जैसा मैं हमेशा कहता हूँ portfolio एलोकेशन का हमेशा ध्यान रखना है। तो आई होप ये वीडियो दोस्तों आपको पसंद आया होगा, ये इन्फॉर्मेशन आपको काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye.